How to fix Wi-Fi connected without internet problem in any Samsung M series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों, आखिर की वाईफाई जो है वो कनेक्ट होते हैं विदाउट इंटरनेट, ठीक है। आज के इस वीडियो पर मैं आपको यही बताने वाला हूँ इसको क्या प्रॉब्लम हुआ है और कैसे यह प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो अगर आपको भी जानना है, वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, वाईफाई कनेक्टेड लेकिन बिना इंटरनेट, ठीक है, यानी कि उस वाईफाई में इंटरनेट नहीं है। तो उस इंटरनेट का स्पीड यहाँ पे शो हो रहा है सेवेंटी टू एम बी एस, ठीक है। और उसके बाद उसका पासवर्ड हो गया सिक्योरिटी, आईपी एड्रेस आप देख सकते हैं, तो ऑटो रिकनेक्ट का ऑप्शन भी है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, वाईफाई जो है वो विदाउट इंटरनेट कनेक्ट हुआ है, ठीक है, यानी कि आपके इस वाईफाई में कुछ इंटरनेट ही नहीं है। मान लीजिए अभी आपका इंटरनेट ऑफ रहेगा तो इस वाईफाई से आपका कुछ भी नहीं चलने वाला है मोबाइल पे, ठीक है, क्योंकि इसमें वाई, अ, इस वाईफाई में इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है। तो आपको क्या करना है, उस हॉटस्पॉट वाले डिवाइस में जाना है, ठीक है, जाके इंटरनेट कनेक्शन को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद ही दोस्तों ये कनेक्ट होगा विथ इंटरनेट, ठीक है। अगर आपको वाईफाई के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आते हैं तो स्क्रॉल डाउन करें अपने सेटिंग पे, जनरल मैनेजमेंट को सेलेक्ट करें और उसके बाद दोस्तों रीसेट ऑप्शन पे क्लिक करते हुए जाइए और रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करके रीसेट सेटिंग पर क्लिक कीजिए, मोबाइल पासवर्ड भर दीजिए और आपका वाईफाई रीसेट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे वाईफाई जो है वो भी इंक्लूडेड है, तो रीसेट हो जाएगा पूरा सेटिंग। उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करें, दोबारा से कनेक्ट कीजिए, ठीक है। लेकिन मेक श्योर कि उस हॉटस्पॉट वाले डिवाइस में इंटरनेट ऑन रहे, ठीक है। अगर उसमें अभी भी इंटरनेट ऑफ है तो आपको दोबारा से प्रॉब्लम होगा, तो उसके इंटरनेट चेक कीजिए, हॉटस्पॉट लिमिट चेक कीजिए, ठीक है, और उसके बाद ही कनेक्ट कीजिए और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। साथ ही साथ आपका मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को भी अपडेट ज़रूर से कर लेना, ठीक है। तो बस दोस्तों यही है सॉल्यूशन और इसके बाद जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा बिल्कुल आसानी से। उम्मीद करते आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.